फ्रेंड्स, मैं पूनम स्वागत करती हूँ Airlines की आज की बड़ी खबरों में। आज की Airlines की बड़ी खबरों में हम लोग जानने वाले हैं दुनिया भर से जुड़ी Airlines से कुछ ज़रूरी और बड़ी खबरें, जिसमें फ्रेंड्स एक ज़रूरी जानकारी है कि अब अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू कराने के लिए खुद Travel Association भारत सरकार से रिक्वेस्ट कर रहे हैं और भारत सरकार से बातचीत करने वाले हैं। इसके ऊपर पूरी रिपोर्ट आगे इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर आज की इस वीडियो में कोरोना वायरस टेस्ट को लेकर भी एक ज़रूरी जानकारी है। इसमें अब कोरोना वायरस टेस्ट सभी पैसेंजर्स के लिए चार सौ रुपये रखा जा सकता है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ रहने वाला है। ये सारी खबरें आगे आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो Airline से पहली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर air India से। air India ने यहाँ पर सूचना निकाली है कि वह बेंगलुरु से सैन फ्रांसिस्को के लिए अपनी नई उड़ानों की शुरुआत कर रही है। air India की नई उड़ानें नॉन स्टॉप रहने वाली है, जो कि 11 जनवरी से शुरू हो जाएंगी। ये उड़ानें सप्ताह में दो दिन रहेंगी। इन फ्लाइटों की टिकट की बुकिंग भी air India के द्वारा शुरू की जा चुकी है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि बेंगलुरु एयरपोर्ट ने इसके ऊपर जानकारी देते हुए बताया है कि air India के द्वारा शुरू की गई इन फ्लाइटों से पैसेंजर्स को काफ़ी मदद मिलने वाली है। इससे पैसेंजर सीधा बेंगलुरु से यूएस के लिए अपनी उड़ान भर सकेंगे। इसके अलावा बेंगलुरु एयरपोर्ट ने यह भी बताया है कि ये बेंगलुरु एयरपोर्ट से पहली सीधी उड़ान होगी, जो कि भारत के टेक सिटी को अमेरिका के टेक सिटी से जोड़ेगी। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहेंगे कि सैन फ्रांसिस्को में ही सिलिकॉन वैली है और बेंगलुरु सिटी को भी भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है। अगली बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है यूएई से। फ्रेंड्स, यूएई ने तेरह देशों के साथ वीजा एप्लीकेशन को बंद कर दिया है। यहाँ पर यूएई ने ये वीजा एप्लीकेशन को कई सुरक्षा कारणों के कारण ही बंद किया है। यूएई के द्वारा लगाया गया ये वीजा एप्लीकेशन पर रोक ज़्यादातर मुस्लिम देशों के साथ ही है, जिसमें कि शामिल है Pakistan, Afghanistan, Libya, Algeria, Iraq, Kenya, Turkey, Yemen और इत्यादि। यूएई के द्वारा नए वीजा एप्लीकेशन पर रोक 18 नवंबर से ही लगाया जा चुका है। यहाँ पर यूएई ने ये नए एप्लीकेशन पर रोक इसलिए लगाया है क्योंकि अभी हाल ही में सऊदी अरेबिया के जेदा में भी कुछ विस्फोटक देखने को मिला था। Airline से अगली बड़ी अपडेट आ रही है यहाँ पर अमीरात से। अमीरात कोरोना के इस मुश्किल समय में भी नए ए थ्री एट ज़ीरो एयरक्राफ्ट की डिलीवरी लेने की तैयारी कर रही है। आपको बताना चाहेंगे कि ए थ्री एट ज़ीरो नए एयरक्राफ्ट पूरे तरीके से प्रीमियम क्लास के रहने वाले हैं। दुनिया में अमीरात पहली ऐसी Airlines कंपनी है जो कि इस कोरोना के मुश्किल समय में भी नए ए थ्री एट ज़ीरो एयरक्राफ्ट को अपनी फ्लीट साइज में जोड़ रही है, जबकि वहीं दूसरी Airlines कंपनियां हैं जो कि इस बड़े एयरक्राफ्ट की उड़ानों को फिलहाल के लिए बंद कर रही हैं, क्योंकि मौजूदा समय में कम पैसेंजर्स होने के कारण Airlines कंपनियां इतने बड़े एयरक्राफ्ट को ऑपरेट नहीं करना चाहती।
यदि आपको नहीं पता तो आपको बताना चाहेंगे कि ए थ्री एट ज़ीरो एयरक्राफ्ट दुनिया के सबसे बड़े एयरक्राफ्ट होते हैं, जिसमें कि 500 से अधिक पैसेंजर्स एक साथ ट्रैवल कर सकते हैं। अगली बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू कराने के लिए। फ्रेंड्स, मौजूदा समय में यदि अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें ऑपरेट नहीं हो पा रही है तो इसका सबसे ज़्यादा नुकसान ट्रैवल इंडस्ट्रीज़ को हुआ है और जिस कारण से ही अब यहाँ पर ट्रैवल इंडस्ट्रीज़ भारत सरकार से गुहार लगा रही है कि वह कम से कम एक Roadmap तैयार करें कि भारत सरकार किस तरीके से आगे आने वाले समय में अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू करने वाली है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि दुनिया के बहुत सारे देश इस समय कोरोना वायरस की वैक्सीन को अपने यहाँ पर लेकर आ रहे हैं और जैसे जैसे यहाँ पर वैक्सीन की शुरुआत हो रही है वैसे वैसे अब लोगों में भी उम्मीद जाग रही है कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भी अब नॉर्मल बेसिस पर ऑपरेट होनी शुरू हो जाएंगी और जो ट्रैवल इंडस्ट्रीज अभी तक नुकसान में चल रही है, यदि अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें चालू हो जाती है तो इसका सबसे ज़्यादा फायदा ट्रैवल इंडस्ट्रीज को ही होने वाला है। यहाँ पर Indian association of tour operator ने भारत सरकार से मदद मांगी है कि भारत सरकार ई वीज़ा और टूरिस्ट वीज़ा को कब से खोल रही है, उसको लेकर एक अपडेट दे और साथ ही साथ जिन देशों के साथ अभी तक भारत सरकार अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू नहीं कर रही है उन देशों से भी भारत सरकार अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू करने की कोशिश करे। कुल मिलाकर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू करने के लिए एक Roadmap तैयार किया जाए। Airline से अगली बड़ी अपडेट आ रही है यहाँ पर आइटा से। फ्रेंड्स, आइटा जो कि Airlines कंपनियों को रेगुलेट करने का काम करती है, उसकी तरफ से भारत सरकार से रिक्वेस्ट की गई है कि इस कोरोना के मुश्किल समय में भारत सरकार Airlines कंपनियों की मदद करे, जिस कारण से Airlines कंपनियां इस समय जो घाटे में चल रही हैं वह इस घाटे से बाहर निकल पाए। इस समय Airlines कंपनियों को हो रहे घाटे के कारण बहुत सारे लोगों की नौकरियां जा चुकी है और आगे आने वाले समय में बहुत सारे लोगों की नौकरियां जाने वाली है। आपको बताना चाहेंगे कि अभी तक भारत सरकार की तरफ से Airlines कंपनियों के लिए कोई भी बड़ी राहत नहीं मिल पाई है, जिसको देखते हुए ही अभी तक Airlines कंपनियां अपने बलबूते पर ही अपनी फ्लाइटों को ऑपरेट कर रही है। Airlines कंपनियों की मदद करने के लिए यहां पर आइटा भारत सरकार से रिक्वेस्ट कर रही है कि वह Airlines कंपनियों के लिए राहत पैकेज लेकर आए, क्योंकि दुनिया के दूसरे देशों में Airlines कंपनियों को कई तरह के राहत पैकेज दिए जा चुके हैं, लेकिन अभी तक भारत में ऐसा नहीं देखा गया है। चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। फ्रेंड्स, टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार आने वाले समय में Airlines कंपनियां पासपोर्ट वैक्सीनेशन नाम की सर्विस लेकर आ सकती हैं, जिसके तहत केवल उन्हीं पैसेंजर्स को फ्लाइट में ट्रैवल करने की अनुमति मिलेगी जो पैसेंजर्स अपने आप को वैक्सीनेशन करा चुके होंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना चाहेंगे कि दुनिया के सभी देश कोरोना वायरस वैक्सीन को डेवलप करने में लगे हुए हैं और भारत और कई दूसरे देश बहुत जल्दी कोरोना वायरस की वैक्सीन भी तैयार कर लेंगे, जिसके बाद यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू करने के लिए ये जरूरी रहेगा कि सभी पैसेंजर्स अपने आप को कोरोना वायरस की वैक्सीन लगा लेंगे तो ही उनको ट्रैवल करने दिया जाएगा। ऐसा टाइम्स ऑफ इंडिया की इस रिपोर्ट में बताया गया है कि बहुत ही जल्दी Airlines कंपनियां इस तरीके का नियम ला सकती है, जहां पर पैसेंजर्स के पासपोर्ट के अलावा उनकी वैक्सीनेशन की डिटेल भी पूछी जाएगी।
अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर चेन्नई में साइक्लोन की खबर को लेकर। फ्रेंड, जैसे कि आपको पता होगा कि चेन्नई में साइक्लोन के कारण भारी बारिश और तूफान देखा जा रहा है, जिस बीच अभी तक 26 फ्लाइटों को कैंसिल किया जा चुका है। 26 फ्लाइटों में indigo, SpiceJet, गो एयर और विस्तारा की फ्लाइटें शामिल हैं। इस साइक्लोन और फ्लाइट कैंसिलेशन को लेकर इन सभी बड़ी Airlines कंपनियों ने अपने Twitter हैंडल अकाउंट से ये एडवाइजरी जारी की है, जिसमें उन्होंने पैसेंजर्स को अलर्ट रहने की सूचना दी है और उन्होंने साथ में ये भी बताया है कि जैसे ही फ्लाइटों को लेकर कोई भी अपडेट आती है तो उनको मैसेज या फोन के जरिए इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर ले लेते हैं कोरोना वायरस टेस्ट को लेकर। फ्रेंड, सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल की गई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट से ये रिक्वेस्ट किया गया है कि कोरोना वायरस टेस्ट को सभी पैसेंजर्स के लिए चार सौ रुपये रखा जाए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कोरोना वायरस का टेस्ट करा सकें और इस कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सके। मौजूदा समय में बहुत सारे लैब मनमाने तरीके से 2000 से लेकर 5000 रुपये तक की राशि वसूल कर रहे हैं, जिस कारण से यहाँ पर आम लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँच रहा है। इस पीआईएल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से रिपोर्ट मांगी है कि कोरोना वायरस का टेस्ट चार सौ रुपये में क्यों नहीं किया जा सकता। फ्रेंड्स, आज की Airlines की खबरों में फिलहाल इतना ही था। वीडियो यदि आप लोगों को थोड़ी सी भी काम की लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि फ्रेंड्स हम यहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत ही मुश्किल से Airlines से जुड़ी हुई ये सारी खबरों को रोजाना बेसिस पर लेकर आते रहते हैं। आप ये वीडियो अपने दोस्तों और दूसरे लोगों तक व्हाट्सएप के माध्यम से जरूर शेयर करें।